Hello everyone, very good morning to all of you. दिन की शुरुबात करेंगे 9 अप्रेल 2022 के important current affair के साथ. हर एक question important है आपके exam के लिए इसलिए पूरा वीडियो ध्याम से देखिएगा. PDF और Telegram दोनों का link मैंने वीडियो के description में दिया हुआ है, तो आप दोनों को description से avail कर लीजे. चले इस्टार्ट करते हैं और आज का पहला question है, अभी हाली में विश्यो स्वास्त दिवस कौन से दिन मनाया गया? ये दिवस हम लोगोंने परसो के दिन मनाया, मतलब 7 अपरेल को ये दिवस हर साल मनाया जाता है. और इस बार 2022 की धीमती Our Planet, Our Health. ये दिवस इसलिए मनाया जाता है, कि लोगों में well-being के लिए awareness पैदा हो, और साथ में इस planet को बचाने के लिए भी awareness पैदा हो. बेसिकली इसको मनाना स्टार्ट क्या गया था, WHO के द्वारा, World Health Organization, जिसकी स्थापना 1948 में करी गई थी. WHO का headquarter है, Geneva, और इसके प्रेसिडेंट है, Tedros Adnan. क्या नाम है, Tedros Adnan. अगला कोशन है, अभी हाली में ये कौन सा बैंक है, जिसके द्वारा एक सुपर एप्लिकेशन लॉंच किया गया है, जिसका नाम है Union Next, और इन्होंने इसके साथ में एक Digital Transformation Project भी लॉंच किया है, जिसका नाम है संभव, तो संभव नाम का ये प्रोजेक्ट और Union Next नाम का एप्लिकेशन लॉंच किया गया है, Union Bank of India के द्वारा, किसके द्वारा, UBI नहीं ये जो प्रोजेक्ट लॉंच किया है, इसका सीधा सा मोटो ये है कि Union Bank के जो कस्टमर से, वो easy shopping कर सकते हैं, bills का payment कर सकते हैं, recharge कर सकते हैं, other payments कर सकते हैं, और इसके अलावा investments भी कर सकते हैं, और loan भी ले सकते हैं Union Bank of India से, ultimately एक तरीके से आप बोल सकते हो, जैसे कि Bank of Bologda का जो application है, इसको हम लोग Bob World के नाम से जानते हैं, SDFC का अपना application है, जिसको PayZap के नाम से जानते हैं, SBI का Yono application है, इसी तरीके से IMPay है, ICICI Bank का, तो ये जो जैसे बड़े-बड़े applications हैं, जिनसे आप सारी facilities अवेल कर पाते हो, बैंक की, उसी तरीके से Union Bank of India ने अपना application लाँच किया है, जिसका नाम है Union Next, और इस पूरे process के लिए Union Bank of India ने एक हजार करोण की धंदाशिया अवंटित करी है, अगला question है, अभी हाली में Forbes Billanier List 2022 जारी करी गई है, तो इस बार इसको टॉप किस ने किया है, इस बार टॉप किया है Elon Musk ने, SpaceX के founder Elon Musk, इन्होंने SpaceX की स्थापना करी थी साल 2002 में, अब यहाँ पर थोड़ा सा देख लिजे कि टॉप 3 में कौन है, Elon Musk नमबर 1 पे हैं, सबसे ज़्यादा अमीर विक्ति हैं पूरे दुनिया के, नमबर 2 पे Jeff Bezos हैं, Amazon के founder, और नमबर 3 पे है LVMH के founder, Bernard Arnault, यह एक France CC है, दूसरी चीज यहाँ पर देखेगा, यह जो टॉप 10 है, इसमें केवल एक ही भारती हैं, जिन्होंने जगे बनाई है, यह हैं मुगेश अम्बानी, इनको दसवी रैंक हासिल हुई है, और मुगेश अम्बानी की जो net worth है, वो यह है, इसके अलावा भी आप यहाँ पर कुछ चीज़े ध्यान रखिए, जैसे कि इस बार की Forbes Billenier 2022 के लिस्ट में, टॉप 3 भारती है कौन रहे, तो मुगेश अम्बानी नंबर 1 पे रहे, नंबर 2 पे कौता मटानी हैं, और नंबर 3 पे शिव नादर है, इसके अलावा आप टॉप 10 भी देख सकते हूँ, और यहाँ पर यह जो मैंने लिस्ट लगाई हुई है, यह टॉप 10 रिचेस्ट भारती है महिलाए हैं, जिसमें की सावित्री जिंदल नंबर 1 पे हैं, सेकेंड नंबर पे फालगुनी नायर हैं, और थर्ड नंबर पे लीना तेवारी हैं, तो यह टॉप 3 महिलाए हो गई भारती, यह टॉप 3 भारती पुरुष हो गई, रिचेस्ट बिलेनियर की लिस्ट में, और यहाँ पर टॉप 3 ग्लोबली अगर देखें, तो यह तीन हो हैं, तो यह चीज़ें आपको ध्यान रखनी हैं, अट लीस्ट आप टॉप पर कौन हैं, हर फेस में, उसे आप ध्यान रखें, और एकलोते ऐसे भारती अमुकेश अमानी हैं, जो की टॉप 10 में रहें, अगला कुशन है, अभी हाली में 2021 के, सरस्वती सम्मान के लिए किसको नॉमिनेट किया गया है, तो इस बार नॉमिनेट किये गए हैं, राम दरश मिश्रा, कौन हैं, राम दरश मिश्रा, सरस्वती सम्मान, बेसिकली, पोएट और लिटरेजर के छेतर में, उतकर स्टकार करने के लिए दिया जाता है ये सम्मान केके बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है किसके द्वारा केके बिरला फाउंडेशन और सरस्वती सम्मान के साथ आप से कई बार पूछा जाता है कि कितने रुपे की धन्राशी दी जाती है तो इसके साथ 15 लाख रुपए की धन्राशी दी जाती है आपको बतादू भारत में दिये जाने वाले ऐसे सम्मान जिनके साथ सबसे ज़ादा धन्राशी दी जाती है उनमें से एक सम्माने सरस्वती सम्मान इसके अलावा अगर राम दरश मिश्रा जी की बात करें तो इन्होंने आज तक 32 पोयम्स का कलेक्शन लिखा हुआ है पंदरा से जादा इन्होंने नॉबल्स लिखी हुई है अगला कुश्चन है अभी हाली में भारत सरकार के द्वारा सेमी कॉन इंडिया एडवाईजरी कमेटी का गठन क्या गया है इस कमेटी के हेड कॉन एपोइट के गए है तो रेलवे और इलेक्ट्रोनिक एंड आईटी मिनिस्टर अश्वनी वैशनो को इसके हेड के रूप में एपोइट किया गया है अब समझ दीजे जो कमेटी बनाई गई है ये कमेटी क्यों बनाई गई है जिसका राम है सेमी कॉन एंडिया एडवाइजरी कमेटी आज की डेट में आप कोई भी मेकेनिसम बनाते हो तो वहाँ पर हर जगह पर आपको सेमी कंडक्टर्स की जरूद परती है किसकी जरूद सेमी कंडक्टर्स की चाहे आप मोबाइल मैनिफैक्टरिंग के छेतर में हो चाहे आप आप आटो मोबाइल मैनिफैक्टरिंग के छेतर में हो हर जगह पर आपको सेमी कंडक्टर्स की जरूद परती है तो इस केस में ये जो कमेटी है ये committee अगले एक साल तक के लिए बनाई गई है, अगले एक साल तक के लिए इस committee को target दिया गया है, कि ये इन सारे targets को पूरा करते हुए एक solution निकालें कि भारत में हम automobile छेतर में हूँ, चाहे electronic manufacturing के छेतर में हो, हर छेतर में हमें semiconductor की जो कमी है ये ना पढ़ने पाए, तो ultimately semiconductor की प कि आगे ये committee क्या करेगी, फिलाल इसको head करेंगे अश्वनी वैशनों क्योंकि ये इस time पे IT और electronics के मंतरी हैं, इसका उधगाटन अश्वनी वैशनों ने राजियू चंदरशेकर के साथ मिल कर किया, राजियू चंदरशेकर इस time पे Minister of State है, electronic and IT के, और इस पूरी committee के लिए आवंटित किये गए हैं, शियत्तर हजार करोण की दनाशी, कितनी, शियत्तर हजार करोण की दनाशी, अगला question है, अभी हाली में, Asian Development Bank के द्वारा, 2023 के लिए भारत का GDP growth कितना focus किया गया है, ADP ने GDP focus किया है, साड़े साथ परसेंट, 2023 के लिए, साथ में ADP ने 2024 के लिए भी predict किया है, 2024 के लिए इन्होंने 8% का prediction दिया है, Asian Development Bank की स्थापना 1986 में गरी गई थी, इसका headquarter है Manila और इसके president है मसा सुगू असा कावा, कौन है मसा सुगू असा कावा, पिछले ही साल Asian Development Bank में, Vice President के रूप में भारती अमूल के अशोक लवासा को appoint किया गया था, क्या नाम है अशोक लवासा, ये भारत के election commissioner भी रह चुके हैं, इस टाइम पर Asian Development Bank के 68 member countries हैं, अगला question है, a community museum has been opened in Gya Samosa villages of which district, ये कौन सा district है, जिसके Gya Samosa गाहों में community museum अभी हाली में inaugurate किया गया है, तो ये है ले district, ले के अंदर Gya Samosa गाहों में, इसका उदगाटन क्या गया है, अभी ये museum क्यों inaugurate क्या गया है, देखें ये museum जो है, ये ले लद्दा की traditional things के बारे में बताएगा, जो की traditional चीजे हैं यहाँ पर लोगों के द्वारा बनाई जा रही हैं, जैसे कि यहाँ के लोग crafting का काम जानते हैं, इसके अलावा यहाँ के बरतन काफी famous हैं, ठीक है, और इसके अलावा painting के भी collections हैं, इन सभी को यहाँ पर पदर्शित किया जाएगा, ultimately ये जो museum है, ये आपको ले के culture के बारे में बताएगा, और ले में इस टाइम पर गवन्नर कौन है, आरके माथ अगला question है, ये कौन सा राज्य है भारत का, जहां पर अभी हाली में भारत और किर्गिस्तान की joint special force exercise का inauguration किया गया था, तो भारत और किर्गिस्तान के बीच में joint special forces exercise इस बार आयजित करी गई थी हिमाचल प्रदेश में, कहां पर हिमाचल प्रदेश में, और हिमाचल exercise है, ये 25 मार्च को start हुई थी, और अभी हाली में 6 अपरेल को खतम हुई exercise, इसमें भारत और किर्गिस्तान की दोनों की special forces ने हिस्सा लिया, किर्गिस्तान की capital क्या है, इसको बोलते है, बिशकेक, क्या बोलते है, बिशकेक, और यहां पर currency चलती है, सोम, अकला question है, अभी ह और CEO के रूप में, एक बार फिर से appoint क्या गया है, मुर्ली नेटराजन को, ये कौन है, जो आपको picture में देख रहा है, मुर्ली नेटराजन, वैसे मैं आपको बता दूँ, मुर्ली नेटराजन 2009 से managing director और CEO की post में है, DCB bank की, लेकिन अभी क्या हुआ, कि इनको retire होना था 2022 में, लेकिन सरकार के द्वारा ये policy बनाई गई है, मतब RBI ने, Reserve Bank of India ने, बैंक के chief executive का जो tenure है, ये 15 साल का कर दिया है, तो अगर आप देखें 2009 से 15 साल कब होते हैं, 2022 में नहीं, 2024 में होते हैं, तो इसलिए इनका कारकाल अगले 2 साल के लिए बढ़ा दिया गया है, तो मुर्ली न इंडिया senior men's national championship 2022 का उधगाटन क्या गया है, कौन से शहर में, तो इस बार होकी इंडिया senior men's national championship कायोजन क्या जा रहा है, मध्य पदेश की capital बोपाल में, और इस बार इसका 12 संस्क्रण inaugurate क्या गया है, और अभी ये शुरुआत हुई है इसकी 6 अपरेल को, आपको पता है, पिछली बार जब 11 सत्र इसका आया जित क्या गया था, तो 11 एडिशन इसका जीता था पंजाब होकी टीम ने, पंजाब ने फाइनल में उत्तर प्रदेश को रहा था पिछले टूर्नामेंट में, तो इस बार देखते हैं कौन से टीम जीतती है, होकी, इंडिया, senior men's, national championship, इ ये किताब अभी लॉंच हुई है, और इसके author कौन है, तो ये किताब लिखी गई है, ध्यान रखेगा, इनका नाम है हरीश महता, कौन है हरीश महता, और ये किताब बेसिकली लिखी गई है, NASCOM के उपर, NASCOM आपको पता है, भारत सरकार की एक non-profit organization है, और ये भारत में technology industry के में कारे करते हैं, तो ये जो किताब है, ये किताब ये बता रही गया है आपको, कि NASCOM ने भारत के IT revolution में क्या-क्या योगदान दिया है, NASCOM की स्थाफना 1988 में करी गई थी, इसका headquarter है नई दिल्ली, अगला question है, अभी हाली में भारत के कौन से राज में सरहुल महुसो मनाया गया, तो सरहुल उस्सो मनाया जाता है हर साल जारकंड में, और जारकंड की tribal communities इसको मनाती हैं, जारकंड की जो main tribal communities हैं, ये है मुंडा tribe, मुंडा के अलावा यहाँ पर हो ट्राइब है, हो ये यहाँ की main tribe हैं, और तीनो tribal communities के द्वारा सरहुल उस्सो मनाया जाता है, सरहुल उस्सो जारकंड के अंदर जो tribal communities हैं, इनमें जो diversification हैं, मतलब जो विभिनताएं हैं, जो इनका culture है, उसको promote करने के लिए मनाया जाता है, और ये जो festival है, ये फूलों का तेोहार भी माना ज culture से कि सरहुल नाच कौन सराज में चलता है, तो ये जारकंड में चलता है, ध्यान लखियेगा, और अभी ये जो तेोहार मनाया गया, इस तेोहार में एक dish बनाई जाती है, जिसको बोला जाता है हांडिया, इसमें एक हांडी के अंदर चावल के साथ dry fish पकाई जाती है, जि जारकंड में इस टाइम पे हेमन सरेन की सरकार है, और जारकंड में गवर्नर कौन है, ये है इस टाइम पे रमेश बाइस, कौन है, रमेश बाइस, अगला कुशन है, ये कौन सा राज्य है जहांपर अभी हाली में, One Health Pilot Project का उधगाटन क्या गया है, तो ये राज्य है उत्त के अंदर, जो भी Animal Husbandry और Daring करने वाले जो किसान है, उनकी Health का ख्याल रखा जाए, और साथ में जो उनके Pets हैं, उनकी भी Health का बहतर ख्याल रखा जाए, इसके लिए बहतर कदम उठाए जाएंगे, तो इसका जो मेन मोटो है, वो ये है कि पूरे भारत भर में One Health Road Map को जाए, और साथ में इनके Animals की भी Health का प्रोडेक्शन दिया जाए, नेक्स कोशन है, अभी हाली में 2022 की QS World University Ranking जारी करी गई है, जिसमें कौन सी यूनिवरस्टी ने टॉप किया है, तो अगर Overall देखा जाए, तो MIT ने टॉप किया है, इसको बोलते है Massachusetts Institute of Technology, जो की अमरीकी अब देखें, इसको 5 कैटिगरी में भी लॉंच किया गया है, एक तो Art and Humanities में, तो अगर Art and Humanities में आप से पूछा जाए, कि टॉप किसने क्या है, तो ये Oxford University है, Engineering और Technology में इसमें टॉप किया है, MIT ने, Life Science और Medicine में Harvard University ने टॉप किया है, Natural Science में MIT ने टॉप किया है, और Social Science और Management म Harvard University ने टॉप किया है, ये तो बात हो गई globally और category wise, अब बात होती है कि भारत में कौन सी university ने टॉप किया है, तो भारत में इस बार IIT Bombay Institute ने टॉप किया है, किसने है, IIT Bombay, और अगर globally देखा जा है, तो IIT Bombay को rank मिली है 65 और second number पे रहा है, IIT दिल्ली, और IIT दिल्ली को जो rank की मिली है globally, ये है 72 second bank, अगला question है, अभी हाली में कौन सा ये शहर है, जहां पर योगा महस्तो की शुरुवात करी गई है, तो योगा महस्तो की शुरुवात करी गई है, नई दिल्ली में, लाल के लेके सामने, Red Ford Complex के नाम से इसको जाना जाता है, और इसका उद्गाटन, Ministry of आयूश के द्वारा किया गया है, आयूश मंत्राले सब नंदा सुनवाल के पास है, इसमें chief guest थे, लोग सभाय speaker, ओम बिरला, अब यहां पर एक चीज समझे, ये जो योगा महसो है, ये कितने दिन तक चलने वाला है, ये 75 दिन तक चलेगा, 75 डेज तक, इसकी शुरुवात उस दिन को हम लोग मनाएंगे कौन सा दिन, international yoga day, 21 जून को जब इसका समापन किया जाएगा, तो उस दिन प्रधान मंत्री नरेन मूदी इसको lead करेंगे, और आप सभी लोग ध्यान रखे, आज है 9 तारिक, आज मैं शाम को quality के advance mcqs आपको कराऊंगा, आपके exam के लिए, ज आप version 7 डालेंगे तो आपकी class खुल जाएगी, बाकी आप मुझे anacademy plus में join कर सकते हो आने वाले exam के लिए, static gk का मेरा नया batch अभी हाली में start हुआ है, 6 April से, आप किसी भी exam के तायारी कर रहे हो, किसी का भी मतलब किसी भी, x, y, z, कोई भी exam हो, हर एक exam में जो भी static gk आप स तक का discount मिल जाएगा, इस code की मदद से आप UPSC, IITJ, SSC, Bank, Railway, CDS, कोई भी subscription purchase कर सकते हो, आज की बात यही दग रहेगी, bye bye, take care, have a nice day, आप का दिन मंगल में हो